Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. Rajasthan cooperative recruitment board का तरफ से बहुत ही अच्छा खासा वैकेंसी निकल के आया है। वीडियो स्टार्ट होने से पहले सभी स्टूडेंट से मेरा यही रिक्वेस्ट है, वीडियो को आप लोग पूरा देखना। वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत सारा वैकेंसी है, जैसे एट्थ पास के लिए, टेंथ पास के लिए है, आईटीआई वालों के लिए, डिप्लोमा वालों के लिए, पोस्ट ग्रेजुएट, ग्रेजुएशन, ट्वेल्थ वालों के लिए सभी ट्रेड का वैकेंसी है। तो वीडियो का आप लोग पूरा देखना। आईटीआई वालों के लिए स्पेशल वैकेंसी भी है और हार्ड ट्रेड भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आईटीआई के लिए क्या क्या चाहिए, आईटीआई वाले स्टूडेंट आप लोग वीडियो को जरूर देखना, पूरा वीडियो देखना, आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा वैकेंसी है। ओके, और वीडियो अगर पसंद है तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कमेंट करिए और जितना ज़्यादा हो सके फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। ओके, तो आज का रिक्रूटमेंट बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है आप सभी के लिए। तो आज का वीडियो आप लोग पूरा देखना, वीडियो में मैं सब कुछ बता दूंगा। और वीडियो स्टार्ट होने से पहले सभी स्टूडेंट से मेरा ये रिक्वेस्ट है, जो भी स्टूडेंट अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सभी स्टूडेंट चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आने वाला हर टेक्निकल जॉब का मैं पल पल का अपडेट देते रहूँगा। ओके, तो आज का नोटिफिकेशन कैसे देखना है आप देख सकते हैं। राजस्थान कोऑपरेटिव रिक्रूटमेंट बोर्ड का ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ। इधर रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट में जाना है। इसका बाद आप देख सकते हो ऊपर में जो एडवर्टाइजमेंट है, detail advertisement of recruitment to various post in the Rajasthan cooperative dairy federation limited Jaipur का तरफ से वैकेंसी आया है। तो ये ऑल इंडिया वैकेंसी है, सभी स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब कुछ मैं धीरे धीरे बता दूंगा। तो पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है, डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक करके तो आप देख सकते हैं जो वैकेंसी है, the cooperative recruitment board Rajasthan Jaipur hereinafter refer to as board invite online application from eligible candidates of India for recruitment for the following five zero three post, पाँच सौ तीन पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट है। ओके, तो ये बहुत बड़ा नोटिफिकेशन आप देख सकते हो, टोटल चौरासी पेज का नोटिफिकेशन है। तो ये नोटिफिकेशन अगर हम लोग पढ़ने जाएंगे तो बहुत लेट हो जाएगा। तो किस पोस्ट के लिए कितना वैकेंसी है और क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है मैं शॉर्ट में बता दूंगा आप लोगों को। ओके, ये जो पीडीएफ है, पीडीएफ का लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। आप पढ़ोगे तो आप लोगों को शायद उतना समझ में नहीं आएगा क्योंकि कितना पोस्ट है, तो इसका एक डिटेल्स मैं अलग से निकाला हूँ, तो वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। अगर हम बात करते हैं इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन का स्टार्टिंग डेट कब से है, उनतीस जनवरी, आज से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया है। इसका लास्ट डेट कब है, इसका क्लोजिंग डेट है छब्बीस फरवरी, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स फरवरी इसका लास्ट डेट है। मिनिमम एज क्या है, ट्वेंटी वन ईयर से, मैक्सिमम एज फोर्टी ईयर से, और एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा एस सी एस टी वालों के लिए पाँच साल का और ओबीसी वालों के लिए तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा।
इसका बाद एप्लीकेशन फ़ी, एप्लीकेशन फ़ी कितना रहेगा, अनरिजर्व और अदर स्टेट वालों के लिए बारह सौ रुपीज़ रहेगा, S C S T O B C और पी एच कैंडिडेट के लिए छः सौ रुपीज़ रहेगा।
जो भी स्टूडेंट अदर स्टेट से बिलोंग करेगा, अदर स्टेट से अप्लाई करेगा, वो सभी स्टूडेंट अनरिजर्व के लिए एप्लीकेबल होगा। मतलब सिर्फ राजस्थान वाले एस सी एस टी या जो भी कास्ट होता है ना, कास्ट रिलैक्सेशन आप लोगों को मिलेगा। नहीं तो अदर स्टेट से अगर आप लोग अप्लाई करेंगे तो आप लोगों को सिर्फ अनरिजर्व के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, अनरिजर्व में आप लोगों को फाइट करना पड़ेगा। ओके।
और पेमेंट मोड होगा ऑनलाइन। ओके, ऑनलाइन आप लोगों को पेमेंट करना पड़ेगा। इसके बाद आप देख सकते हैं RCDF recruitment 2021 vacancy details. तो जनरल मैनेजर के लिए चार पोस्ट है, डेप्यूटी मैनेजर के लिए सत्ताईस पोस्ट है, असिस्टेंट मैनेजर के लिए नाइन्टी सिक्स पोस्ट है, असिस्टेंट अकाउंटेंट के लिए एक पोस्ट है, असिस्टेंट डेयरी केमिस्ट के लिए दस पोस्ट है, बॉयलर ऑपरेटर के लिए इकतीस पोस्ट है, जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए एक पोस्ट है, लैब असिस्टेंट के लिए फोर्टी सिक्स पोस्ट है, डेयरी टेक्नीशियन के लिए थर्टी वन पोस्ट है, इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए ट्वेंटी थ्री पोस्ट है, junior accountant purchase store supervisor के लिए फोर्टी एट पोस्ट है, प्लांट ऑपरेटर के लिए सेवेंटी सेवन पोस्ट है, लाइव स्टॉक सुपरवाइजर के लिए सात पोस्ट है, रेफ्रिजरेशन ऑपरेटर के लिए ट्वेंटी पोस्ट है, फीटर वालों के लिए पंद्रह पोस्ट है, वेल्डर वालों के लिए छः पोस्ट है, हेल्पर और डेयर डेयरी वर्कर के लिए ट्वेंटी सेवन पोस्ट है, डेयरी सुपरवाइजर के लिए थर्टीन पोस्ट है, विलेज एक्सटेंशन वर्कर और डेयरी सुपरवाइजर के लिए ट्वेंटी ट्वेंटी पोस्ट हैं। तो टोटल फाइव जीरो थ्री, पाँच सौ तीन पोस्ट है। ओके, इसका बाद आप देख सकते हैं जनरल मैनेजर के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। तो ये जो पीडीएफ है, पीडीएफ का लिंक मैं, ये भी पीडीएफ का लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोगों का पास आया है ना, दोनों पीडीएफ का लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो जो ऑफिशियली आया है वो चौरासी पेज का है, आप लोगों को समझ में नहीं आएगा। तो ये जो शॉर्ट पीडीएफ है, शॉर्ट पीडीएफ भी मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो आप लोग वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके ये शॉर्ट नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, जनरल मैनेजर के लिए क्या क्या चाहिए आप देख सकते हैं, degree in post graduate in dairy science, microbiology और equivalent with ten year experience in responsible position. Okay, deputy manager के लिए क्या चाहिए देख लीजिए। इसके बाद असिस्टेंट मैनेजर के लिए क्या चाहिए, मैं जनरली बात करूंगा आईटीआई वालों के लिए। इसके बाद देख सकते हैं बॉयलर ऑपरेटर के लिए क्या चाहिए, A grade boiler attendant certificate चाहिए विथ टू ईयर एक्सपीरियंस चाहिए। जून, जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए क्या चाहिए आप देख सकते हैं, बीई होना चाहिए सिविल से और डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग होगा तो चलेगा और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। लैब असिस्टेंट के लिए ग्रेजुएट इन साइंस होना चाहिए विथ केमिस्ट्री सब्जेक्ट रहना चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए। डेयरी टेक्नीशियन के लिए क्या होना चाहिए, डिप्लोमा इन मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग होना चाहिए या इंडियन डेयरी डिप्लोमा से आप लोगों का इन जो सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके बाद इलेक्ट्रीशियन के लिए आईटीआई ट्रेड होना चाहिए और दो साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, मतलब आप लोगों का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ओके, इसके बाद junior accountant, purchase, store supervisor के लिए क्या क्या चाहिए आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद प्लांट ऑपरेटर आईटीआई कोई भी ट्रेड से अगर हो तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। तो, तो प्लांट ऑपरेटर के लिए कितना वैकेंसी मैं आप लोग को दिखा देता हूँ।
आप देख सकते हैं प्लांट ऑपरेटर के लिए 77 पोस्ट है, मतलब जनरल वालों के लिए भी बहुत सारा पोस्ट है। तो आईटीआई का अगर आप लोगों का एक्सपीरियंस नहीं है फिर भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग ये दुखी मत होना कि आप लोग, आप लोगों के पास दो साल का एक्सपीरियंस नहीं है इसलिए अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो, प्लांट ऑपरेटर ट्रेड में आप लोग को अप्लाई करना पड़ेगा। ओके,
अगर आप लोग चाहते हैं कि इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे होता है स्टेप बाय स्टेप दिखाने के लिए, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेरे को रिक्वेस्ट कीजिए, मैं आप लोगों के लिए वीडियो लाऊंगा कैसे इसका फॉर्म फिलअप करना पड़ता है स्टेप बाय स्टेप। और वीडियो पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना आने वाला हर टेक्निकल जॉब का अपडेट पाने के लिए।
इसके बाद लाइव स्टॉक सुपरवाइजर के लिए सीनियर सेकेंडरी इन साइंस होना चाहिए। जो भी क्वालिफिकेशन है ये पीडीएफ का लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फिटर वालों के लिए स्पेशली जो पंद्रह वैकेंसी है, वेल्डर वालों के लिए छः वैकेंसी आप देख सकते हो, दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और आईटीआई होना चाहिए। हेल्पर वालों के लिए एट पास होना चाहिए। ओके, तो बाकी जो भी है आप लोग देख सकते हैं, बहुत सारा पोस्ट है। और कैसे करना है आप देख सकते हैं, इसका जो प्रोसेस रहेगा RCDF जो वैकेंसी सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, कैसे रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद स्किल टेस्ट होगा। अगर आप लोगों को एप्लीकेबल है तो आईटीआई वाले के लिए एप्लीकेबल है स्किल टेस्ट, इसलिए स्किल टेस्ट होगा। इसके बाद आप देख सकते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा। ओके, तो बाकी सिलेबस के बारे में मैं बाद में डिस्कस कर दूंगा, इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। इसका पे स्केल के बारे में आप लोग देख सकते हैं, शॉर्ट नोटिफिकेशन का पीडीएफ मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग पीडीएफ को डाउनलोड करके अच्छा से पढ़ सकते हैं। ओके, तो आप लोग देख सकते हैं क्या क्या ग्रेड रहेगा और इसका एग्जाम सेंटर कहाँ रहेगा। अलवर, अजमेर, बीकानेर, जोधपुर, जयपुर, कोटा, सीकर, श्रीगंगानगर, उदयपुर में आप लोगों का सेंटर रहेगा। तो आप लोगों को कोई भी एग्जाम सेंटर चूज़ करना पड़ेगा, दो तीन एग्जाम सेंटर चूज़ करना पड़ेगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि इसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कैसे होता है वो दिखाने के लिए, तो कमेंट बॉक्स में मेरे को रिक्वेस्ट करिए, मैं इसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कैसे करना पड़ता है वो भी आप लोगों को मैं दिखा दूंगा। आने वाला हार्ड टेक्निकल जॉब का अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि ऐसे हार्ड टेक्निकल जॉब का अपडेट आप लोगों को मैं देते रहूँगा। इतना अच्छा रिक्रूटमेंट है आप सभी के लिए, जो आईटीआई वालों के लिए 77 ओनली आईटीआई वालों के लिए पोस्ट है, और बाकी तो फिटर वालों के लिए है, वेल्डर वालों के लिए, इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए है। तो आप लोग पूरा नोटिफिकेशन को भी पढ़ सकते हो, शॉर्ट नोटिफिकेशन का भी लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और आने वाला हर टेक्निकल जॉब का अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही, thank you, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।